एक पहला ऐसा व्यक्ति मिलेगा जो आपके business में इन्वेस्ट करने के लिए। दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके पास भरपूर पैसा है, उनके पास, और वो साथ में जुड़ते गए, पैसा इन्वेस्ट करते गए, और हम और होने वाले प्रॉफिट में पाँच परसेंट, दस परसेंट, बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट। हाँ जी फ्रेंड्स नमस्कार। इस बार जो क्यू एंड ए टाइम में आप लोगों ने सबसे ज़्यादा सवाल पूछा है वो सवाल है कि सर हम किस तरह से बिना पैसे के एक अच्छा सा business कर सकते हैं। तो आज इसी विषय पर बात करने वाले हैं। फ्रेंड्स आप लोगों के लिए सीरीज़ हमने शुरू की है जिसमें हमारे वैल्यूएबल सब्सक्राइबर और व्यूअर बहुत सारे सवाल पूछते हैं और वो सवाल हमारी टीम ऑब्जर्व करती है और उनमें से कुछ सवालों को सिलेक्ट करके हम अपनी अगली वीडियो में लेते हैं। तो आज की वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि बिना इन्वेस्टमेंट के business कैसे शुरू करें या दूसरों के पैसे से business कैसे शुरू करें। इस बात को समझने के लिए ना ये समझना जरूरी है what is O P M, other people money business model. Other people money business model क्या है और ये कैसे शुरू किया जा सकता है। फ्रेंड्स वैसे तो इस धरती पर जिस भी तरह का business है, किसी भी तरह का business है, हर business को Other People's Money से शुरू किया जा सकता है, बशर्ते आपको ये पता हो कि इसके स्टेप्स क्या होंगे। इस बात को ना बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल के माध्यम से आपको बताऊंगा जिसको आप एग्री करेंगे। तो देखिए क्या होता है कि Other People's Money की जब हम बात करते हैं ना, तो बहुत सारे बिजनेसेस तो 99% Other People's Money पर चलते हैं। जैसे आपने देखा होगा बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन का जो business है, जो लोग villas, farm houses, bungalows, flats बनाते हैं, वो Other People's Money पर काम करते हैं। अब आपको लगेगा एक बिल्डर तो बहुत बड़ा लैंड परचेज करता है, उसके बाद वहाँ बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन करता है और फिर फ्लैट बेचता है, लेकिन ऐसा नहीं है। एक बिल्डर जब एक बहुत बड़े लैंड को परचेज करने का प्लान बनाता है तो वो पूरा का पूरा प्लान कि हम इतना बड़ा लैंड परचेज करेंगे, उसमें यहाँ पर फ्लैट्स बनाएंगे, यहाँ पर हम फार्म हाउस बनाएंगे, यहाँ पर पब्लिक यूटिलिटी बनाएंगे, यहाँ पर हम पूरा पार्क बनाएंगे, यहाँ हॉस्पिटल, यहाँ क्लब हाउस, यहाँ ये सब कुछ पहले जो है वो ड्राफ्ट तैयार करता है। और उस ड्राफ्ट को तैयार करने के बाद बहुत सारे इन्वेस्टर से मिलना शुरू करता है कि भाई मेरा एक प्रोजेक्ट प्लान है, मेरा एक ड्रीम प्लान है कि जिसमें हम इतने एकड़ लैंड को खरीदेंगे। फ्रेंड्स बिल्डर भी इसी फार्मूले का इस्तेमाल करता है। प्लान बनाने के बाद वो इन्वेस्टर्स को पिच करता है और बहुत सारे लोगों को साथ में लेता है, business की फ्यूचर growth पॉसिबिलिटी बताता है और लैंड बुक कर देता है। और जब वो लैंड की बुकिंग कर देता है ना, उसके बाद में वहाँ का पूरा प्रपोजल प्लान बनाने के बाद भरपूर एडवर्टीजमेंट करता है, और वो भी इन्वेस्टर्स के पैसे से। और उस एडवर्टीजमेंट के थ्रू वो पूरे प्रोजेक्ट प्लान को कैटलॉग या ब्रोशर या उस प्लान के ज़रिए सबको बेच देता है और पैसा इकट्ठा करके कंस्ट्रक्शन शुरू करता है। और जैसे जैसे कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होती जाती है लोगों को पोजीशन देना शुरू कर देता है। तो बिल्डर इस फार्मूले का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। आप देखिए शेयर मार्केट में भी बहुत सारे लोग या तो अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं, इन्वेस्ट करने के बाद प्रॉफिट जनरेट करते हैं, इनकम जनरेट करते हैं, डिविडेंड जनरेट करते हैं, या बहुत सारे लोगों के पास शेयर मार्केट की अच्छी नॉलेज होती है, वो अपने पर्सनल रिलेटिव्स का, फ्रेंड्स का एक पोर्टफोलियो मैनेजमेंट संभालते हैं और होने वाले प्रॉफिट में पाँच परसेंट, दस परसेंट, बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, फिफ्टी फिफ्टी तक भी उनसे पैसा चार्ज करते हैं। ये भी Other People Money का एक एग्जाम्पल है कि आपको शेयर मार्केट की अच्छी नॉलेज है, आप अपने किसी फ्रेंड या किसी रिलेटिव का पोर्टफोलियो मैनेजमेंट करते हैं और एक इनकम कमाते हैं। इसके अलावा इवेंट मैनेजमेंट, और आप देख लीजिए इवेंट मैनेजमेंट करने वाले जो फ्रीलांसर्स होते हैं या जो स्मॉल स्केल business कर रहे होते हैं वो तो hundred percent other people money पर काम करते हैं। उनका काम क्या है? पार्टी से मिलना, पूरा प्रपोजल बनाना, उनकी ज़रूरत के हिसाब से उनके इवेंट को प्लान करना और प्लान करने के बाद सारे वेंडर्स से आउटसोर्स करना। जब प्लानिंग में उनकी डील क्लोज हो गई है तो एडवांस मनी लेना और उसी एडवांस मनी से सारी चीज़ों को बुक करना और अपना प्रॉफिट भी निकालना। तो इवेंट मैनेजमेंट भी इसका एक पार्ट है। और प्रॉपर्टी डीलर्स, देखिए बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन एक अलग बात है, लेकिन प्रॉपर्टी डीलर्स भी Other People Money पर काम करते हैं। वो एक तरह से कोलैबोरेटर होते हैं या मीडिएटर होते हैं या एसोसिएट होते हैं कि जहां पर प्रॉपर्टी खरीदने और बेचने वालों का तालमेल बिठा के दोनों की डील कराते हैं और प्रॉफिट कमाते हैं, है ना। तो बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल हैं। इसके अलावा आप मुझे अभी कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ कि आपके माइंड में कौन-कौन से एग्जाम्पल हैं जो Other People Money पर किए जा सकते हैं business के, है ना। जब आप कमेंट लिखेंगे तो हमारी अगली वाली वीडियोस जो होंगी उन्हीं चीज़ों के आधार पर होंगी कि किस तरह के कमेंट्स आ रहे हैं और किस तरह के business आइडियाज़ के बारे में आप डीप डिटेल जानना चाहते हैं। अब Other People Money करने के लिए ना सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? Number one, select a industry. आप कहते हैं कि भाई मैं ये काम करना चाहता हूँ, मेरे पास पैसा नहीं है, लेकिन मेरे अंदर एक स्किल है कि मैं अच्छा कम्युनिकेशन कर सकता हूँ, मैं अच्छे से business को मैनेज कर सकता हूँ, अच्छे से पीपल मैनेजमेंट कर सकता हूँ और सेल्स एंड मार्केटिंग कर सकता हूँ और एक अच्छा business एस्टैब्लिश कर सकता हूँ। दोस्तों बहुत सारे लोग इतने गुणी होते हैं कि उनके पास इतनी क्षमता है कि एक छोटी सी कंपनी को बिलियन डॉलर कंपनी बना दे, लेकिन केवल छोटी पूंजी की कमी के आधार पर वो ऐसा नहीं कर पाते हैं। तो आप यदि इस फार्मूले का इस्तेमाल करते हैं तो आप Other People Money के माध्यम से अपने सारे ड्रीम्स को पूरा कर सकते हैं। और मैंने खुद अपनी लाइफ में एक स्मॉल स्केल इंस्टीट्यूट से अपने business प्लान को बनाने के बाद फ्रेंचाइजी मॉडल डेवलप किया, और फ्रेंचाइजी मॉडल भी तो Other People Money के आधार पर काम करता है कि हमने एक सक्सेस इंस्टीट्यूट चलाया, लोगों को गाइड किया, कैसे बनता है, कैसे चलाया जाता है, कैसे आगे बढ़ा जाता है, और वो साथ में जुड़ते गए, पैसा इन्वेस्ट करते गए और हम Other People Money में विन विन सिचुएशन के साथ दोनों मिलकर ग्रो करते गए, है ना। सबसे पहला काम क्या करना है? सिलेक्ट इंडस्ट्री, कि किस तरह की इंडस्ट्री में आप जाना चाहते हैं। दुनिया की हर इंडस्ट्री में Other People Money के आधार पर काम किया सकता है। सरकार भी इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करती है कि भाई सरकार भी कोई भी प्रोजेक्ट लगाती है तो पब्लिक को इशू लेकर आती है, या बहुत सारे तरीके हैं, उसके बारे में बाद में बात करेंगे किसी और वीडियो में। आज हम बात करते हैं कि आप वो कैसे कर सकते हैं। नंबर वन, Select industry and make a business plan और प्रपोजल। सबसे पहले आपने इस इंडस्ट्री को सिलेक्ट किया, प्रोडक्ट को सिलेक्ट किया, सर्विसेज को सिलेक्ट किया और अपना business प्लान तैयार किया। फ्रेंड्स, यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट चीज़ है ना वो है आपका business प्लान। अगर प्लान इंप्रेसिव होगा तो इन्वेस्टर या रिलेटिव या फ्रेंड या नोन आपको पैसा देने के लिए तैयार हो जाएगा। करना क्या है, सबसे पहले उसकी वर्क प्रोफाइल नोट बनाओ कि भाई जो हम काम करने वाले हैं वो टोटल क्या वर्क प्रोफाइल है, किस तरह का प्रोडक्ट है, क्या सर्विसेज है। उसके बाद उसमें टोटल इन्वेस्टमेंट कितना आने वाला है। मैं एग्जाम्पल के रूप में बताता हूँ। मान लीजिए आप एक इंस्टीट्यूट रन करना चाहते हैं तो उस इंस्टीट्यूट को बनाने के लिए आपको कितना इन्वेस्टमेंट चाहिए और उस इंस्टीट्यूट की प्रोफाइल क्या है, किस तरह के सब्जेक्ट, किस तरह के कोर्सेज आप कराएंगे वहाँ पर, ये डिटेल करना। एक्सपेंडिचर पर मंथ कितना होने वाला है। मैं एग्जांपल लेता हूँ, मान लीजिए आप कहते हैं कि मुझे एक हज़ार स्क्वायर फीट एरिया चाहिए जहाँ पर हम इंस्टीट्यूट बनाना चाहते हैं। उसकी प्रोफाइल क्या है कि यहाँ पर एकेडमिक कोर्स होंगे nine, tenth, eleven, twelfth, B A, B com, B S C, I I T, J E, medical, जितने भी कोर्सेज हैं उसकी पूरी प्रोफाइलिंग आपने यहाँ पर कर दी कि वर्क प्रोफाइल क्या होगा। इन्वेस्टमेंट के बाद एक्सपेंडिचर पर मंथ क्या होने वाला है, जैसे वहाँ पर रेंट है, स्टाफ सैलरी है, ऑपरेटिंग कॉस्ट है, इलेक्ट्रिसिटी है, मार्केटिंग एंड पब्लिसिटी एक्सपेंडिचर है, या एडवर्टीजमेंट के थ्रू आप कैसे business लेके आएंगे, सारे एक्सपेंडिचर पर मंथ कितने आने वाले हैं। एक्सपेक्टेड सेल्स या रिवेन्यू या टर्नओवर कितना होगा। मैं कहता हूँ हज़ार स्क्वायर फीट जगह लगाएंगे, इन्वेस्टमेंट हमने लगा दी दस से बारह लाख रुपए, और दस से बारह लाख रुपए लगाने के बाद हमें एक्सपेक्टेड रिवेन्यू पर मंथ कितना आएगा। मैं कहता हूँ चार से पाँच लाख रुपए मुझे रिवेन्यू आने वाला है और मेरा मंथली एक्सपेंडिचर दो से तीन लाख रुपए होने वाला है। इसका मतलब मेरा प्रॉफिट कितना आने वाला है, चार से पाँच लाख का रिवेन्यू मैं पाँच लाख मान लेता हूँ और ऑपरेटिंग कॉस्ट तीन लाख रुपए है, तो दो लाख रुपए पर मंथ मुझे रिवेन्यू प्रॉफिट आने वाला है। कितना परसेंट मार्जिन है वो कैलकुलेट कर लीजिएगा। फ्यूचर growth पॉसिबिलिटी कितनी है कि उस business में भविष्य में कितना आगे बढ़ सकता हूँ। जब हम ये सारी बातें, मैं कहता हूँ कि पहले साल हम रिवेन्यू करेंगे पाँच लाख रुपए पर मंथ, फिर हम अपनी एडवर्टीजमेंट, मार्केटिंग, प्रमोशन, ब्रांडिंग सब बढ़ाने के बाद नंबर ऑफ स्टाफ बढ़ाएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाएंगे और अपने सेंटर को ग्रो करना शुरू कर देंगे। पाँच लाख के बाद हम नेक्स्ट थ्री मंथ में पहुँचेंगे सेवन लाख, फिर पहुँचेंगे टेन लाख, फिर पहुँचेंगे फिफ्टीन लाख। अगले दस साल में हम लगभग चालीस से पचास लाख रुपए पर मंथ के रिवेन्यू तक पहुंच जाएंगे। हमारा कितना फ्यूचर growth पॉसिबिलिटी होगा। ये सारा प्लान बनाने के बाद सबसे पहले आप उसको अच्छे से स्टडी करें। अपने आप से एक सवाल पूछें कि अगर आप एक इन्वेस्टर होते या अगर आप किसी के business प्लान पर पैसा लगाते तो और क्या प्रश्न आपके मन में हो सकते थे। इसके अलावा एक बात मैं यहाँ पर और कहता हूँ आपको कि किसी भी प्लान को समझने से पहले ना आप एज ए इन्वेस्टर क्या क्या सवाल पूछते वो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ कि सर अगर मैं इन्वेस्टर होता, मेरे पास पैसा होता और मेरा कोई रिलेटिव मेरे पास business प्लान लेके आता तो मैं उससे क्या क्या चीज़ें और पूछता। जो भी आपके मन में आता है वो सब कुछ कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए।
उसके बाद नेक्स्ट चीज़ क्या है, explain to friends, relative and known. अब ये जो प्रपोजल आपने बनाया ना, इससे रिलेटेड देखिए आपके पास क्या है, आपके पास एक ड्रीम है, आपके पास एक प्लान है, आपके पास एक प्रोडक्ट या सर्विस है, आपके पास एक विज़न है, लेकिन आपके पास सिर्फ क्या चीज़ की कमी है, पूंजी। दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके पास भरपूर पैसा है, उनके पास प्रोडक्ट नहीं है, उनके पास सर्विस नहीं है, उनके पास प्लान नहीं है, उनके पास विज़न नहीं है, उनके पास कोई अच्छा प्रोडक्ट या सर्विस नहीं है, मैंने अभी बोला एक बार। तो उनके पास क्या है, उनके पास पूंजी। कहते हैं ना, partnership is the relation between two or more than two person who are agree to share their profit in their proportion. साझेदारी दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच का एक रिलेशन है जहां वो मिलकर काम करते हैं। गुजरात में, महाराष्ट्र में और मारवाड़ीज़ में आप एक चीज़ देखेंगे ना, बड़ी कॉमन आपको मिलेगी। वहाँ पर मैंने देखा कि दो तरह के पार्टनर होते हैं, एक कैपिटल पार्टनर और एक वर्किंग पार्टनर। एक ने पैसा लगाया और एक मेहनत से काम कर रहा है। और ये ट्रेंड जो है ना वो गुजरातियों को सक्सेसफुल बनाता है। ठीक उस तरह से जब आप एक वर्किंग पार्टनर के रूप में किसी इन्वेस्टमेंट पार्टनर को ढूंढेंगे तो वो इन्वेस्टिंग पार्टनर आपको इन्वेस्टमेंट देगा और आप दोनों मिलकर काम करेंगे और अच्छी प्रॉफिटेबिलिटी पर पहुंचेंगे। बशर्ते आपके पास एक ब्यूटीफुल बिजनेस प्लान होना चाहिए जो वर्थफुल लगे कि इन्वेस्टर को। उसके बाद अगर आपको लगता है कि मैं फ्रेंड्स को दिखा रहा हूँ, वो रिजेक्शन कर रहे हैं, फ्रेंड्स एक बात ध्यान रखना, जब आप business बना के तैयार भी कर लेंगे ना और सेल्स के लिए जाएंगे तो सेल्स का रेशो भी वन इज टू वन नहीं होगा कि एक व्यक्ति को पिच करेंगे और एक को सेल कर देंगे। आप सौ लोगों को पिच करेंगे तो एक सेल होगी, आप सौ लोगों को पिच करेंगे तो एक सेल होगी। इसका मतलब हज़ार लोगों में से सौ सेल होने की संभावना है। तो ठीक यही बात लागू होती है इस चीज़ पर भी। जब आप सौ लोगों को पिच करेंगे हो सकता है एक इन्वेस्टर आपके साथ आने के लिए तैयार हो। नेक्स्ट, ऑर्गेनाइज मीटिंग्स। आप क्या कर सकते हैं, अपने फ्रेंड्स से, अपने रिलेटिव से, नोन से, जो भी आपके जानकार हैं उनसे मिलें। कहते हैं ना कि सपनों की बात किया करता हूँ हर सड़क गली चौबारों में। जब तक आप अपने सपनों की बात करेंगे ही नहीं तब तक आपके सपने लोगों तक पहुँचेंगे कैसे? और जब तक लोगों तक सपने नहीं पहुँचेंगे तब तक वो आपके सपने को जानेंगे नहीं, तो निवेश कैसे करेंगे? इसीलिए सपनों की बात किया करता हूँ हर सड़क गली चौबारों में, ये बात ज़रूर ध्यान रखें। मीटिंग ऑर्गेनाइज करें। मान लीजिए आप कहते हैं मेरे दस बारह फ्रेंड्स थे, मैंने उनको भी प्रपोजल दिखा दिया, मेरे पचास रिलेटिव थे उनको भी प्रपोजल दिखा दिया, मेरे साठ सत्तर नॉन लोग थे उनको भी प्रपोजल दिखा दिया, और कोई भी मेरे प्रपोजल में इंटरेस्टेड नहीं है। तो मेरी एक बात सुन लेना, यहाँ पर आपका रिजेक्शन दस बार फ्रेंड्स ने, पचास बार रिलेटिव्स ने, साठ बार आपके नोन ने, मतलब एक सौ दस बार आपका रिजेक्शन हुआ है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपका प्रपोजल दमदार नहीं, इसका मतलब ये कि एक सौ दस लोगों ने आपको ट्रेंड किया है कि जब आप एक सौ ग्यारहवें व्यक्ति से मिलेंगे तो वो कौन सी गलती नहीं करेंगे जो आपने फ्रेंड्स, रिलेटिव या नोन पर्सन को बताने में की थी। और आप अपने प्रपोजल में इतने मास्टर हो जाएंगे कि आप इतने बेहतर तरीके से प्रपोजल बताएंगे कि बहुत सारे लोग केवल इस बात पर ही फिदा हो जाएंगे कि क्या बढ़िया तरीके से प्रपोजल एक्सप्लेन किया है। आज बहुत सारे इन्वेस्टर आपके कॉन्फिडेंस पर भी इन्वेस्ट करते हैं, आपके विजन पर भी इन्वेस्ट करते हैं, business पर भी इन्वेस्ट करते हैं, आपकी सक्सेस होने की पॉसिबिलिटी पर भी इन्वेस्ट करते हैं।
ठीक है, तो आप क्या करें, इनकी मीटिंग के बाद अदर लोगों के साथ मीटिंग ऑर्गेनाइज करें। और वो मीटिंग्स आपको मिलेंगी कहाँ से? आप business मीट ऑर्गेनाइज करें, business कॉन्फ्रेंसिंग करें, या लीड जनरेट करें कहाँ से? सोशल मीडिया के जरिए। आप business का प्लान, उससे related वीडियो, उससे रिलेटेड ग्राफिक्स, उससे रिलेटेड इमेजेस, उससे related content Facebook, LinkedIn, Twitter, Instagram सब जगह पोस्ट करें। जब बहुत जगह पोस्ट करेंगे ना, तो जो लोग जिनके पास पूंजी की कमी नहीं है, कमी है तो एक अच्छे business की, वो लोग आपको कांटेक्ट करेंगे, उनसे बातचीत करें, उनसे business मीटिंग करें, उनसे कॉन्फ्रेंस करें, और धीरे धीरे जब आप बहुत सारे लोगों तक पहुंचेंगे तो बहुत जल्दी आपको एक पहला ऐसा व्यक्ति मिलेगा जो आपके business में इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हो जाएगा। फ्रेंड्स, मैं अपने business में ना जब प्रपोजल, एक सक्सेसफुल business चलाने के बाद भी मैंने जब मीटिंग करना शुरू किया तो फर्स्ट 64 प्रपोजल मेरे रिजेक्ट हो गए। पैंसठवां व्यक्ति तैयार हुआ मेरे business में इन्वेस्ट करने के लिए। मैं एक ही बात जानता था, अगर एक व्यक्ति तैयार हो सकता है तो 10 भी हो सकते हैं, तो 100 भी हो सकते हैं, तो 1000 भी हो सकते हैं। मैं ही क्या, रतन टाटा भी अगर किसी business को चलाते हैं ना, तो वो भी अपना business प्लान पहले अपने इन्वेस्टर्स को बताते हैं, वो इन्वेस्टर्स उस पर इसमें इन्वेस्ट करते हैं, फिर बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कंपनी तैयार करते हैं, फिर कंपनी का आईपीओ लेकर आते हैं, फिर वही बात Other People's Money, वो पैसा पब्लिक से इकट्ठा करते हैं और पब्लिक के बाद सरकार से इकट्ठा करते हैं और वहाँ से फिर वो business करना शुरू कर देते हैं। दुनिया में जितने भी बड़े बिजनेसमैन हुए उन्होंने Other People's Money के फार्मूले को समझा है। उसके बाद आप क्या करें, रेफरेंसेस लें अपने पर्सनल कॉन्टैक्ट से। दोस्तों, आपके फ्रेंड्स, आपके रिलेटिव, आपके नोन आपके साथ business नहीं कर रहे, लेकिन अगर उनको लगता है कि ये बच्चा कुछ कर सकता है या इस बंदे के जोश, जज्बे और जुनून में दम है, तो वो आपको ऐसे रेफरेंस देंगे, यार मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ पर ये एक बंदा है, इससे बात करो। और जब आप उनसे भी बात करेंगे तो कहीं ना कहीं आपको क्लिक ज़रूर होगा। इसके बाद आप एक्सपर्ट हो जाएंगे 100, 150, 200 मीटिंग करने के बाद कि आप वो मीटिंग एक अच्छे इन्वेस्टर से कर सकें। और आपको पता होगा कि एक इन्वेस्टर बेसिक लेवल से लेकर एडवांस लेवल तक क्या-क्या प्रश्न आपसे पूछ सकता है। और जब सभी सवालों के जवाब आपके पास होंगे तो आसानी से आप एक दिन एक इन्वेस्टर के साथ मिलकर बहुत अच्छी डील करेंगे। फ्रेंड्स, यही बात ना ओयो रूम्स के डायरेक्टर रितेश अग्रवाल से पूछी गई, तो उसने कहा जब मेरे मन में ओयो को लेकर प्लान था ना और मैं कहीं भी जाता था तो इतना बड़ा होटल सेटअप बना हुआ है, वो कहेगा भाई हम तुम्हें क्यों दें, हम तुमसे टाई अप क्यों करें, हमारे पास तो क्लाइंट डायरेक्ट आता है। यही बात ओला उबर के जब जिन्होंने ऐप बनाया, टैक्सी ओनर के पास वो गए तो उन्होंने कहा भाई हम आपके साथ क्यों बुक करें, जिसको टैक्सी चाहिए वो डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर लेता है। लेकिन सपनों की बात किया करता हूँ हर सड़क गली चौबारों में। और मैंने कहा ना कि प्रपोजल रिजेक्ट होता है, 111वें प्रपोजल तक पहुँचेंगे ना तो उसको कहते हैं कि आंसू तो मेरे सूख चुके, हंसने की चाहत गई नहीं, हर राह भटक कर कहती है तेरी हस्ती है कहीं नहीं। पर यह हर राह आपको एक नई राह दिखाएगा, ये हर राह आपको एक नया तरीका बताएगा, हर नए तरीके से हर नए सवाल जो पैदा हुए हैं उन सवालों के जवाब तक आपको पहुंचाएगा। और आप इतने परफेक्ट हो जाएंगे कि आप एक अच्छे इन्वेस्टर को जब पिच करने जाएंगे तो वो आपके हर सवाल के जवाब को सुनने के बाद आपकी कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए तैयार होगा। बहुत सारे लोग कहते हैं ना ओवरनाइट सक्सेस। दोस्तों ओवरनाइट सक्सेस कुछ नहीं होता। रितेश अग्रवाल से पूछा कि भाई आप ओवरनाइट सक्सेस हो गए, एक रात में आपकी ज़िंदगी बदल गई, तो उसने कहा लेकिन ये जर्नी सात साल की थी। आप दुनिया के जितने भी सफल लोग देखेंगे ना जो ओवरनाइट सक्सेस जिन्होंने हासिल की है, उनकी ओवरनाइट है ना बहुत बड़ी है। अगर आज मैं भी मेटास ओवरसीज लिमिटेड का सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूँ तो बहुत सारे लोगों को लगता है कि कम एज में आपने कितनी बड़ी इंडस्ट्री खड़ी कर ली, इतने बड़े सारे शोरूम्स आपने बना लिए, ऐसा लगता है कि ओवरनाइट जर्नी जर्नी है। फ्रेंड्स, ये ओवरनाइट जर्नी 19 ईयर्स की है। 19 वर्ष का समय मुझे लगा यहाँ तक पहुँचने में। हो सकता है मेरी स्पीड थोड़ी स्लो रही होगी, वरना हो सकता है मैं इससे कई गुना आगे होता। और एक बहुत अच्छे फिलोसोफर ने कहा है कि लोग सोचते हैं कि मैं यहाँ होता, मैं वहाँ होता, मेरी इतनी इनकम होती, मेरी इतनी सैलरी होती, या मैं इस लेवल पर होता, आज मैं कहाँ होता। तो उन्होंने कहा कि आज आप वहीं हैं जहाँ आपको होना चाहिए था। जितनी आपकी योग्यता है, जितनी आपकी काबिलियत है, जितनी आपकी क्षमता है, आप बिल्कुल ठीक उसी जगह पर है जहाँ आपको होना चाहिए था। बाकी सब कुछ तो एक भ्रम है। तो फ्रेंड्स, आप ये चीज़ों को समझें, इंप्लीमेंट करें, अच्छा प्रपोजल बनाएं और आपके मन में business से रिलेटेड जो भी प्रश्न है वो सब कुछ लिख डालें कमेंट बॉक्स में। हम आपके कमेंट्स को पढ़ते हैं और उसके बाद ही अगली वीडियो में क्या टॉपिक लेना है, क्या बात एक्सप्लेन करनी है, इस पर डिसीजन लेते हैं। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि latest business information and real life business experience मैं आपके साथ शेयर करता हूं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।